हेलों दोस्तों स्वागत करते हूँ फिर से अब सब को अपती इस चैनल में तो गाईजी इस इस बीडियो को बीडियो को बिना स्क्रिप के पूरा एंड तक जरूर से देख सकते हो बाकि अगर पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हूं अब जरूर से जोइन भी कर सकते हैं तो लिक में प्रास के अंदर हमें तो देखने को मिल रहा है तो क्या यहां से प्रास के अंदर हमें और भी डानफॉल देखने को मिल सकता है या नहीं, तो मेरे हिसाब से Bitcoin के price के लिए यहाँ पर एक local support हमें देखने को मिल सकता है, जो कि एक minor support होगा, 19,100 के आसपास, ठीक है, तो यहाँ पर अगर Bitcoin अपना support sustain कर लेता है, well and good यहाँ से हमें price के अंदर तो आपट movement मूब्वंट देखने को मिल सकता है, नहीं, तो हमें यहाँ पर price के अंदर और भी थूड़ा Bitcoin के price के अंदर Ahora बेखने को मिल его price ने इसी जोण को strike किया, लेकिन after striking on that particular zone, हमें price के अंदर rejection को मिला, और अभी पर प्राइस के Hai से अगर विटकोईन के पॉपर अजय को मिलत आप है। 17,500 के आसपास भी देखने को मिल सकता है, तो मेरे हिसाब से मुझे असा लग रहा है कि Bitcoin काइंड ओफ आपको यहां से तुरह आप ट्रेंड दिखा सकता है, राइक प्राइस तुरह नीचे आके रीटेस्ट करने के बाद हमें प्राइस के अंदर आपड मुवमेंट भी देखन को मिल सकता है, तो आपको यहां पर Bitcoin के बारे में समझ में आ गया होगा कि exactly Bitcoin के प्राइस के अंदर क्या मुवमेंट हमें देखने को मिल सकता है, बाकि अगर अगर आप इस ताइम पर आप तोरह नीचे से अपना एंट्री जरूर से बना सकते हो, क्योंकि यहां पर प्राइस सपोर्ट आपको बताया है, 19,000 के आसपास ठीक है, तो exactly 19,000 आप पकड़ लू, इसके आसपास भी हमें एक लोगल सपोर्ट देखने को मिलेगा, तो इन दोनों के आसपास अगर Bitcoin के प्राइस के अंदर हमें यहां पर सपोर्ट सस्टेन करती है, तो यहां से हमें प्राइस के हमें देखने को मिल सकता है, like Bitcoin के प्राइस के अंदर जैसे ही movement होगा, वह ऐसे movement हमें जो है Ethereum के प्राइस के अंदर भी देखने को मिलेगा, like Ethereum अगर अगर अब देखोगे, 12,1284 के आसपास जो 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 हमें यहां पर Ethereum के Price के अंदर भी देखनी को मिल अब इस ट्रीम के Price के अंदर तोरा हमें आपवाड मुबमेंट देखनी को मिल सकता है मैं यहाँ पर यह तो नहीं बोलूगा कि exactly Bitcoin के price 25,000, 26,000 तक चला जाएगा, मेरे इस अब से price इने शौटा time frame price के अंदर हमें तोरा movement देखने को मिल सकता है, like Bitcoin के price अगर यहाँ से 20,000 के आसपास देखने को मिलता है, तो Ethereum भी इसी zone के आसपास जाएगा, जो कि है, 1415 के आसपास तो हमें Ethereum के price देखने को मिलेगा, 1474 के आसपास ठीक है, तो अभी इस time पर right now, जैसे कि अगर आप देख सकते हो, कल यहाँ पर Fed के interest rate के उपर depend करेगा, कि exactly market के अंदर जो भी volatility होगा, वो Fed के interest rate के उपर ही हमें उस volatility को देखना पड़ेगा, कि exactly market कौन से direction में हमें जाता हुआ अगर Fed के दरफ से कोई भी negative news निकल के आ जाती है, को interest rate अगर high होती है, 75 BPS से उपर, तो हमें यहाँ पर market के अंदर एक अच्छा सा downfall देखने को मिलेगा, like Bitcoin के price हमें 17,500 के आसपास जो easily देखने को मिल सकता है, अगर interest rate 75 BPS से उपर आया, तो अगर interest rate यहाँ पर 75 BPS से नीच आया, तो in that case क्या हो सकता है, कि market के अंदर हमें stability देखने को मिलेगा, और Bitcoin and बाकि alts के price के अंदर हमें तुरह movement देखने को मिल सकता है, सिर्फ यहाँ पर crypto market के बात नहीं है, Fed के जो interest rate होगा, उस interest rate के ऊपर depend करके, हमें stock and बाकि जितने भी market से उन markets के उपर भी एक अच्छा बादा interest rate को increase करती है, तो यहाँ से क्या होगा, कि हमें Ethereum के price के अंदर भी एक अच्छागा सा downfall देखने को मिलेगा, let's suppose कि जैसे कि अगर यहाँ पर जैसे ही news निकल का है, 75 BPS से उपर, तो यह जो zone ही, यह easily break होगा, and after breaking that particular zone, हमें यहाँ से price के अंदर एक अच्छागा सा downfall देखने को मिलेगा, like 1192 के असपास हमें Ethereum के price देखने को मिल सकता है, and after that हमें price 1169 के असपास भी देखने को मिल सकता है, तो यह जो दोनों चीजे हैं, इन दोनों चीजे के उपर आपको जरूर से देखनी है, बागे अगर आपने Ethereum को miss कर दिया यहाँ पर भी, तो मैं आपको इतरियम का, इस price point के उपर मैं आपको recommend नहीं करूंगा exactly entry लेने के लिए, बागे अगर आप लेना चाहते हैं, तो यह completely आपके उपर depend कर दिया, अब अपने end से जरूर से देख सकते हो, ठीक है, तो आगे सब को यहाँ पर Ethereum के बार में पूरा details में पता लग गया होगा, तो चलिए, अबर हम details में discuss कर लेते, Atom coin के बार में, तो Atom के price के अंदर भी हमें एक अच्छा असा downfall देखने को मिलाता है, 15.339 के आसपस जो हमें इस टेंप आटम के price के अंदर हमें movement देखने को मिल सकता है, तो मेरे सब से Atom के price के अंदर हमें यहां से movement देखने को मिल सकता है देखने को मिल सकता है, याँ पर, इस ZONE के अंदर हमें इनी Zones के आसपस देखने को मिल सकता है, तो यह से हो सकता है, कि हमें price के अंदर एक rejection को मिला, अच्छा सा movement देखने को मिलाने, तो मेरे सब से right now, Atom के price के लिए, मैं आपको यहीं बोलूँगा, कि Atom के price अगर इस ZONE को गुप करता है सिबेंटें डॉलार के असमें यहां जो यहां पर 19 ंडॉलार के गहीं देखने को घृत न कहीं है जब कर सकते हैं तो अगेर अगे यहां पर विखाइवथ के अदर कि भी हमें एक अच्छा असा डाउनफॉल देखने को मेला है लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि डॉज कोई इन काविंग डेज में डॉज कोई के अंदर तो आच्छा सा मुव्मेंट देखने को मिल सकता है तो बाकि अगर आपके पास डॉज कोई होल्डिंग में है फॉर लॉंग तो फिर आप डॉज कोईन को होल्ड जरूर से कर सकते हो लेकिन मेरे हिसाब से डॉज हो या फिर शिवा हो इन को 500 या फिर ताउजन रॉपिस का ही होल्ड करने चाहिए उससे ज़्यादा अगर अगर आपका लोसन की चांसे भी बहुत ज़्य से हमें प्राइज इसी जोन के आसपास देखने को मिल सकता है जो कि होगा 0.06237 के आसपास ठीक है तो यहाँ पर इस वीडिये के अंदर डिटेल्स में सब कुछ समझ में आ गया होगा बाकि अगर आप डॉट के यहाँ पर डॉच के अंदर एंट्री लेना चाहते हो तो कॉमेंट सेक्शन के अंदर भी आप मुझे जरूर्ट से बात अतक्तर मेलेंगे नेक्स्ट आप्डेट्स के साथ तब तक के लिए गुडबाई